Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं बच्चेदानी के टीबी के बारे में। जनरली आप सब लोगों के दिमाग में सुनकर ये बड़ा आश्चर्य होता है कि क्या बच्चेदानी में भी टीबी हो सकता है। जी हाँ, बच्चेदानी में भी टीबी हो सकता है। फेफड़ों में टीबी होना कॉमन बात है, लेकिन फेफड़ों के अलावा टीबी दिमाग में हो सकता है, हड्डियों में हो सकता है, स्किन में हो सकता है, आंतों में हो सकता है और बच्चेदानी के अंदर भी हो सकता है। अब बच्चेदानी में टीबी पहुंचता कहाँ से है? बच्चेदानी में जो टीबी होता है वो फेफड़ों की बीमारी के बाद भी पहुंच जाता है, या फिर बच्चेदानी के रास्ते से जैसे नीचे से और इन्फेक्शंस होते हैं बैक्टीरिया वाले, वैसे ही टीबी का इन्फेक्शन भी हो सकता है। अब आपके, अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा, आखिर आपको पता कैसे लगेगा कि कहीं आपके बच्चेदानी में टीबी तो नहीं है? तो एज सच टीबी के बच्चेदानी में टीबी होने का कोई मुख्य लक्षण नहीं है। कॉमन से लक्षण है जो और भी बीमारियों में पाए जाते हैं, इसलिए बच्चेदानी के टीबी का पता लगाना थोड़ा मुश्किल है। बट जो सबसे पहले कॉमन जो आता है कि इसमें बच्चे नहीं लग पाते हैं, यानी कि अगर आपकी शादी हो गई और आप बच्चा लगने के लिए, कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं और आपको फिर भी बच्चा नहीं लग रहा है, तो एक बार अपना इवैल्यूएशन ज़रूर करवा लें, क्या पता कोई टीबी की बीमारी तो नहीं है। क्यों? क्योंकि अपने इंडिया में टीबी बहुत ज़्यादा कॉमन है और इनफर्टिलिटी का एक बहुत ही मेजर कारण है। अब दूसरा ये होता है कि अगर आपके पेटों में हल्का हल्का दर्द है, आपको हल्का बुखार रहता है, आपको कमज़ोरी रहती है, वीकनेस आती है, घबराहट, चक्कर आते हैं और आपके साथ में आपका वज़न कम होता जा रहा है, आपको गंदे पानी का डिस्चार्ज है, या आपको माहवारी की अनियमितता यानी इरेगुलर मेंसेस हैं, तो there is a possibility, एक संभावना हो सकती है कि आपको बच्चेदानी का टीबी हो। तो जब भी आपको लगे कि आपको कुछ इस प्रकार के सिम्टम्स आ रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। किसी भी हल्के सिम्टम्स को भी इग्नोर ना करें। जांच करने में कोई नुकसान नहीं है, बट यदि अगर बीमारी है तो उसका इलाज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपको डॉक्टर कहते हैं कि आपको टीबी की संभावना हो सकती है, तो जो सबसे पहला टेस्ट किया जाता है वो सोनोग्राफी होती है। और एज़ यूजुअल जब हम बोलते हैं कि सोनोग्राफी का मतलब ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी ही करवाना चाहिए, जिससे कि बच्चेदानी और बच्चेदानी के आसपास के एरिया को अच्छे से देखा जा सके और पता लगाया जा सके कि और कोई बीमारी तो नहीं है। जो टीबी के अंदर जो जनरली बच्चेदानी के अंदर जो फाइंडिंग मिलेगी उसमें जनरली ट्यूब्स डैमेज हो जाती हैं, तो ट्यूब्स के अंदर हाइड्रोसाल्पिंक्स हो सकता है, बच्चेदानी के अंदर जाला बन सकता है, यानी कि जो अंदर का लेयर होता है एंडोमेट्रियम वो डैमेज हो जाता है और आपस में चिपक जाता है। कई बार पेट के अंदर छोटे-छोटे पानी के पॉकेट्स बन जाते हैं जिनको कि पेरिटोनियल लोक्यूलाई बोलते हैं। आंतें वगैरह आपस में चिपक जाती हैं तो खाना पीने की दिक्कत हो सकती है और पेट में बार-बार दर्द होता रहता है। कई बार अंडेदानी के अंदर भी गांठें बन जाती है जिसको केजियस सिस्ट बोलते हैं, तो वो भी दिखाई दे सकती है। तो इस प्रकार कई सारी फाइंडिंग्स हैं जो सोनोग्राफी में ही पकड़ में आ जाती हैं कि क्या आपको बच्चेदानी का ट्यूबरक्लोसिस या टीबी तो है या नहीं है।
इसके अलावा TB के कई टेस्ट भी कराए जाते हैं, जैसे कि TB गोल्ड हो गया, TB इंटरफेरॉन हो गया, TB पीसीआर हो गया, और इसके अलावा TB कल्चर और एएफबी टेस्ट भी होता है। ये सारे टेस्ट होते हैं, बट कोई भी टेस्ट कंफर्मेटरी नहीं है। हाँ, सबसे कुछ आइडिया लगता है, अगर ये टेस्ट नेगेटिव है तो ये नहीं कहा जा सकता कि आपको TB नहीं है। हाँ, ये पॉजिटिव है तो डेफिनेटली कहा जा सकता है कि आपको TB का बैक्टीरिया आपके शरीर के अंदर है। अब वो TB का बैक्टीरिया लाइव है या डेड है वो भी कई बार नहीं पता चल पाता, और जो उसका कल्चर करवाया जाता है जिससे ये पता चलता है कि ये बीमारी बढ़ रही है, तो उसमें हमको तीन महीने का समय लगता है, क्योंकि जो TB का बैक्टीरिया होता है वो बहुत ही स्लो ग्रोइंग होता है। इसलिए TB का diagnosis बनाने के लिए आपके डॉक्टर का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। अगर आपके डॉक्टर के दिमाग में है कि हाँ इस पेशेंट को TB हो सकता है और वो उस पर्सपेक्टिव से पेशेंट को एनालाइज करता है, तो डेफिनेटली TB का diagnosis बनाया जा सकता है। अब इसका कंफर्मेटरी टेस्ट क्या होता है? जनरली जो पेशेंट हमारे पास आते हैं और जिनमें हमें लगता है कि TB की संभावना है, तो उनको जनरली इनफर्टिलिटी भी होती है, यानी कि उनको बच्चा लगने की समस्या भी होती है, और ऐसे स्थिति में दूरबीन की जांच हमेशा बताई जाती है, जिसको D H L C P T के नाम से बोलते हैं या डायग्नोस्टिक हिस्टेरोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी और ट्यूबल टेस्ट बोला जाता है। तो जब हम दूरबीन डालकर पेट के अंदर देखते हैं तो हमें पता चल जाता है कि जैसे आंतें चिपकी हुई है, बच्चेदानी के ऊपर छोटे-छोटे ट्यूबरकल्स बन गए, यानी छोटे-छोटे दाने बन जाते हैं, ट्यूब्स का शेप चेंज हो जाता है, यानी कि ट्यूब्स क्लब शेप हो जाती हैं, पानी भर जाता है, आपस में फिम्ब्रिया चिपक जाते हैं, केजियस यानी कि सफ़ेद मटेरियल, पस जैसा मटेरियल पेल्विस के अंदर जमा हो जाता है। कई बार अंडेदानी भी आपस में चिपकी होती है और ट्यूब और ओवरी का मिलकर एक टीओ मास बन जाता है या एडनेक्सल मास बन जाता है, और जो बच्चेदानी के पीछे का ऐसा आते हैं और वो सब आपस में चिपक जाता है। तो इस तरीके की जो फाइंडिंग्स होती है जिसमें छोटे-छोटे ट्यूबरकल्स दिख रहे हैं और क्लब शेप ट्यूब दिख रही है, ये वेरी टिपिकल है कि ये बच्चेदानी का TB ही होगा। और यदि अगर दूरबीन की जांच में पाया गया है कि ट्यूबरक्लोसिस है तो फिर डेफिनेटली ट्यूबरक्लोसिस माना जाता है, क्योंकि कई बार हम इन ट्यूबरकल्स की बायोप्सी लेते हैं और जांच के लिए भिजवाते हैं तो कई बार उनमें पॉजिटिव आता है, कई बार नेगेटिव भी आ जाता है। लेकिन अगर ऐसा पाया जाता है तो डेफिनेटली TB का ट्रीटमेंट लेना चाहिए। दूसरा, हम बच्चेदानी का नीचे से जांच करते हैं, जिसे हिस्टेरोस्कोपी बोलते हैं, तो उसमें अंदर की जो लेयर होती है बच्चेदानी की उसको देखा जाता है और उसके अंदर भी छोटे-छोटे लाल रंग के ट्यूबरकल्स दिख जाते हैं या धब्बे दिखते हैं या स्ट्रोमल इडीमा जैसा फाइंडिंग दिखता है या अंदर का लेयर का बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन और कंजेशन दिखता है, जिसको एंडोमेट्राइटिस बोलते हैं। तो इस तरीके के जो दूरबीन से जो जांच की जाती है उसमें डेफिनेटली कंफर्मली पता चल जाता है कि बच्चेदानी का TB है या नहीं है। अब यदि आपका diagnosis बन गया है कि आपको बच्चेदानी का TB है तो इसका एक सीधा सा इलाज है जो कि है डॉट्स थेरेपी, यानी कि जो सरकारी स्कीम्स में भी अवेलेबल है। चार गोलियां इसमें दी जाती है जो सुबह सुबह खाली पेट लेनी होती है।
शुरुआत के दो महीने चार गोलियां ली जाती है और उसके बाद में आपको दो गोलियां दी जाती है अगले चार से छः महीने के लिए। अब चूँकि बैक्टीरिया जो TB का बच्चेदानी के अंदर पहुंच गया है वो स्लो ग्रोइंग होता है और कई बार स्लोली ट्रीटेड होता है, तो उसका जो ट्रीटमेंट है नॉर्मली छः महीने तक चलता है, बट कई बार नौ महीने से बारह महीने तक भी चलाना पड़ सकता है। तो आपकी बीमारी के ऊपर डिपेंड करता है और आपका डॉक्टर ही आपको सजेस्ट कर पाता है कि आपका नौ महीने ट्रीटमेंट चलेगा या बारह महीने चलेगा। लेकिन जो आपको ध्यान देने की बात है वो ये है कि अगर आपका TB का ट्रीटमेंट स्टार्ट हुआ है तो उसे आप कृपया करके बीच में बिल्कुल बंद ना करें, क्योंकि यदि आपने TB का ट्रीटमेंट बीच में बंद कर दिया तो आपका ट्रीटमेंट अधूरा रह जाएगा, TB का कीटाणु ख़त्म नहीं होएगा और वो बीमारी अंदर बनती रहेगी। और फिर जब भी आपको दोबारा ट्रीटमेंट स्टार्ट किया जाएगा तो TB रेजिस्टेंट बैक्टीरिया या आप TB डिफ़ॉल्टर हो जाएंगे, और जब भी आप डिफ़ॉल्टर घोषित हो जाते हैं तो फिर आपका ट्रीटमेंट कम से कम दो साल तक लेना पड़ता है। और जो नॉर्मली जो चार मेडिसिन्स बोली जाती है, जो स्टैंडर्ड मेडिसिन है TB की, उनके अलावा ऑल्टरनेटिव मेडिसिन भी देनी पड़ती है, जो कि बहुत ही कम्बरसम होता है, बहुत ही उनको लेना मुश्किल होता है और बहुत कॉस्टली भी हो सकती हैं। क्योंकि ये जो दवाइयाँ हैं जो शुरू के चार मेडिसिन हैं वो तो सरकारी स्कीम्स के अंदर फ्री मिल जाती है, हर TB के सेंटर पर मिलती है, तो आप कहीं से भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं। लेकिन अगर आपने डिफ़ॉल्टर हुए, आपने ट्रीटमेंट पूरा नहीं लिया, तो फिर आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, TB बढ़ सकती है और फिर आपके आंतों में या और भी कहीं TB फैल सकता है, जो कि आपको बहुत नुकसानदेह हो सकता है। तो जब भी आपका TB का ट्रीटमेंट शुरू हो उसे हमेशा टाइम पे ख़त्म करें। तो इस वीडियो से आपको ये तो समझ में आ गया कि यदि आपको बच्चा नहीं लगने की समस्या है या आपको पेट में दर्द या और कोई समस्या हो रही है तो हो सकता है पॉसिबिलिटी है कि बच्चेदानी का TB हो, तो आप उसको हल्के से ना लें और जब भी अगर ऐसी संभावना लगे तो अपने डॉक्टर से मिलकर अपना ट्रीटमेंट ज़रूर करवाइए। यदि आपके कोई क्वेश्चन अभी बाकी रहते हों जो हमारे वीडियो में कवर नहीं हुए हैं तो आप डेफिनेटली हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।